दोस्तों Government एग्जाम की तैयारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Preparation Adda को और बेल आइकन दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, welcome to my channel. So students, हम आज चैप्टर नंबर थर्ड micro organisms के एमसीक्यूज़ को डिस्कस कर रहे हैं। ये मैं आज पार्ट टू की बात कर रही हूँ, पार्ट वन के एमसीक्यूज़ को हम डिस्कस कर चुके हैं। सो स्टूडेंट्स, हम स्टार्ट करते हैं पार्ट टू के एमसीक्यूज़ को। ठीक है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की बात करते हैं। Curd is sour due to presence of. Curd जो है वो सॉर होता है, खट्टा होता है, इसका रीज़न क्या है? सो स्टूडेंट्स, इसका रीज़न है लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड की वजह से कर्ड जो है वो सॉर होता है। स्टूडेंट्स, आपको पता है मिल्क के अंदर जो शुगर होती है हम उसे लैक्टोज बोलते हैं। ये लैक्टोज जो होती है मिल्क शुगर होती है। इस पर क्या होता है, कुछ बैक्टीरिया काम करते हैं जिन्हें हम बोलते हैं लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, या हम इन्हें लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया भी कहते हैं। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, इस लैक्टोज शुगर का फर्मेंटेशन करते हैं और इसको कन्वर्ट कर देते हैं लैक्टिक एसिड में, जिसकी वजह से क्या होता है, आ, जो कर्ड होता है वो सॉर होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, लैक्टिक एसिड। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ। Twelve, smallest form of bacteria is called. Bacteria की स्मॉलेस्ट फॉर्म क्या होती है स्टूडेंट्स? ये जो विब्रियो, बेसिलाई, कोकाई, स्पाइरला जो दे रखा है, ये जो है डिफरेंट शेप के बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। जैसे विब्रियो, विब्रियो शेप होती है कॉमा शेप, इसे बोलते हैं कॉमा शेप। बेसिलाई होती है रोड शेप, कुछ इस तरीके से रोड शेप बैक्टीरिया होते हैं, ये इस तरीके से रोड शेप बैक्टीरिया। ठीक है, कोकाई जो होता है वो होता है स्फेरिकल, स्फेरिकल शेप को कोकाई शेप बोलते हैं। स्पायरला होती है स्पायरल शेप। ये इस टाइप के बैक्टीरिया होते हैं, उनकी डिफरेंट डिफरेंट शेप होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्मॉलेस्ट फॉर्म जो होती है वो बैक्टीरिया की कोकाई होती है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ बात करते हैं, thirteen, which of the following micro organisms causes diseases like polio and chicken pox. Students, polio और चिकन पॉक्स, मैं पोलियो की बात करूँ तो पोलियो जो है वो पोलियो वायरस की वजह से होता है और चिकन पॉक्स जो है वो वेरिसेला जोस्टर वायरस की वजह से होता है। तो ये दोनों ही डिसीजेस जो हैं वायरस की वजह से होती हैं, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, वायरसेस। सो स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ हम बढ़ते हैं। Which of the following statement is correct. तो करेक्ट स्टेटमेंट की बात करें कि कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट पढ़ते हैं, पहला क्या है, viruses lacks enzymes necessary for the generation of energy. तो वायरसेस के पास एंजाइम नहीं होते जो आ, उनको एनर्जी जनरेट कर सके। हाँ, तो उनके पास कोई एंजाइम ही नहीं होते। वायरसेस के पास सिर्फ दो चीज़ें होती हैं, एक उसके पास होता है उसका प्रोटीन कोट, एंड उसके पास दूसरा होता है उसका जेनेटिक मटेरियल। अब वो डीएनए भी हो सकता है, वो आरएनए भी हो सकता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो उसके पास एंजाइम नहीं होते जो एनर्जी जनरेट कर सके, सिर्फ प्रोटीन कोट और जेनेटिक मटेरियल होता है। तो ये तो करेक्ट हो गया, वैसे उन्होंने करेक्ट ही पूछा, उन्होंने उन्होंने बोला वायरसेस लैक एंजाइम। हाँ, वायरसेस के पास एंजाइम नहीं होते, सही बात है, जो एनर्जी जनरेट कर सके, तो बिल्कुल करेक्ट है ये तो। फर्स्ट तो हमारा करेक्ट हो गया। सेकंड की बात करें, viruses can be cultured in any synthetic medium. हम वायरस को कल्चर करा सकते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं, तो ये नहीं हो सकता इसका करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, थर्ड देखते हैं, viruses are transmitted from one organism to another by biological vectors only. हाँ स्टूडेंट्स, ये सही बात है, ये बिल्कुल करेक्ट है। ये कहना चाह रहे हैं कि वायरसेस जो हैं वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिजम्स में वेक्टर के थ्रू। आपको पता है बहुत सारे वेक्टर्स, जैसे कि मॉस्किटो, मॉस्किटो एक वेक्टर की तरह काम करता है। मॉस्किटो के अंदर बहुत सारे वायरसेस रहते हैं जो डिसीजेस करते हैं, तो मॉस्किटो वेक्टर की तरह काम करता है। जैसे ही मॉस्किटो बाइट करेगा पर्सन को, तो वो वायरस जो मॉस्किटो के अंदर प्रेजेंट था वो उस पर्सन के अंदर एंटर कर जाएगा और उसको डिसीजेस करेगा। ठीक है, तो थर्ड एंड फर्स्ट जो है वो करेक्ट हैं दोनों, और सेकंड करेक्ट नहीं है। तो उन्होंने करेक्ट पूछा है कि करेक्ट आंसर कौन सा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट एंड थर्ड, यानी कि सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फोर्टीन का हो जाएगा C, first and third only. तो ये करेक्ट है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ बढ़ते हैं हम। ठीक है स्टूडेंट्स, फिफ्टीन की तरफ बढ़ते हैं। फिफ्टीन कह रहा है which one of the following fungi is commonly known as bread mould. Bread mould किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? ब्रेड माउल्ड बोलते हैं राइजोपस फंगी को। राइजोपस एक फंगस है जिसे हम ब्रेड माउल्ड बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, पेनिसिलियम भी एक फंगस है और एस्परगिलस भी एक फंगस है, बट ब्रेड माउल्ड जो है वो राइजोपस को बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं सिक्सटीन की। Yeast is an important source of, yeast किसका सोर्स है? ईस्ट से हमें क्या मिलता है? ईस्ट से हमें मिलता है विटामिन बी। विटामिन बी से हमें मिलता है, ईस्ट से हमें मिलता है विटामिन बी, और विटामिन बी का केमिकल नेम है राइबोफ्लेविन। सो विटामिन बी जो है वो आरबीसीज के मैच्योरेशन के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है स्टूडेंट्स, और हमारे नर्वस सिस्टम के लिए, हमारे ब्रेन के लिए बहुत ज़रूरी है विटामिन बी, जिसे हम राइबोफ्लेविन भी बोलते हैं, और ये हमें ईस्ट से मिलता है। ठीक है, ईस्ट भी एक फंगस है, ठीक है, वहाँ से मिलता है हमें। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की, which of the following is absent in bacteria. Bacteria के अंदर क्या नहीं होगा ये पूछ रहे हैं। देखो स्टूडेंट्स, बैक्टीरिया के पास, बैक्टीरिया के पास सेल वॉल भी होती है, बैक्टीरिया के पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी होती है, बैक्टीरिया के पास राइबोसोम भी होते हैं। बैक्टीरिया के पास क्या नहीं होता? बैक्टीरिया के पास नहीं होता माइटोकॉन्ड्रिया, ये बैक्टीरिया के पास नहीं होता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। स्टूडेंट्स, माइटोकॉन्ड्रिया जो है एक डबल मेम्ब्रेन बाउंड और ऑर्गेनल होता है सेल का। डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल, एक तो उसकी आउटर मेम्ब्रेन होती है और एक उसकी इनर मेम्ब्रेन होती है जो क्रिस्टी बनाती है। तो ये डबल मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल होता है। तो बैक्टीरिया को हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स? अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूं तो बैक्टीरिया एक सेल है और सेल टू टाइप की होती हैं, एक प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स। बैक्टीरिया जो है प्रोकैरियोट्स के अंदर आते हैं, ठीक है। तो प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर प्रोकैरियोट्स होते हैं, प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर वो ऑर्गेनल प्रेजेंट नहीं होते जिनके पास डबल मेम्ब्रेन होती है, और माइटोकॉन्ड्रिया के पास डबल मेम्ब्रेन होती है, इसी वजह से ये बैक्टीरिया वगैरह के अंदर एब्सेंट होते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, क्योंकि बैक्टीरिया क्या है, प्रोकैरियोट्स होते हैं, ठीक है। तो इसका जो 17 का करेक्ट हो जाएगा वो सी हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं हम। सो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ हम बात करते हैं, क्या है, type of DNA found in bacteria. Bacteria के अंदर कैसा डीएनए मिलता है? सो स्टूडेंट्स बैक्टीरिया के अंदर सर्कुलर डीएनए मिलता है, कुछ इस तरीके का सर्कुलर डीएनए मिलता है देखने को, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? तो father of microbiology Anton van Leeuwenhoek कहलाते हैं, इन्हें ही हम फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Ebola is a, students Ebola एक वायरस है, ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, इबोला एक वायरस है, ठीक है स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट्स ये हमारा वीडियो का पार्ट टू था, हम पार्ट वन डिस्कस कर चुके हैं एमसीक्यूज़ को। सो स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें अगर आपको कोई क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा हो। और स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो में, अगर आपको एमसीक्यूज़ में कोई भी, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप प्लीज़ हमें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। Thank you so much for watching this video.